नमस्कार दोस्तों तो दोस्तों कैसे हैं आप सब। दोस्तों KVS के तरफ से अपडेट आना स्टार्ट हो चुका है और ये जो न्यू अपडेट है ये आपका रिजल्ट के रिगार्डिंग है। तो आइए आपको दिखाते हैं और बताते हैं कि किस पोस्ट का रिजल्ट आया है और अब आगे किस किस का आने वाला है और आपका जैसे स्टेनोग्राफर ये सब का कब तक आ सकता है, आइए आपको आगे बताते हैं। दोस्तों आपको एक बात बता दें, यदि आप लोग एसएससी का प्रिपरेशन कर रहे हैं और जीके का मॉक टेस्ट लगाना चाह रहे हैं तो जीके का मॉक टेस्ट ऑलरेडी शुरू हो चुका है स्पेशल एसएससी एमटीएस का। तो यदि आप लोग बनाना चाहते हैं तो आप चैनल के साथ जरूर जुड़ें और मॉक टेस्ट बनाते रहें और आप अपना एनालिसिस करते रहें कि आपका जीके का प्रिपरेशन कितना है। ओके दोस्तों, आइए आपको बताते हैं कि KVS की तरफ से किसका रिजल्ट दिया गया है। दोस्तों जैसा कि आप लोग देख रहे हैं, ये असिस्टेंट कमिश्नर का जो एग्जाम हुआ था फरवरी में इसका एग्जाम हुआ था और इंटरव्यू के लिए शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट का लिस्ट आ चुका है। और अब इसी तरह धीरे धीरे करके जिस भी पोस्ट में इंटरव्यू है और जिस पोस्ट में कम कम वैकेंसी है उसका रिजल्ट धीरे धीरे आना स्टार्ट हो जाएगा। जिस पोस्ट में इंटरव्यू होगा उसका रिजल्ट एक एक करके पहले आएगा और उसके बाद स्किल टेस्ट वाली रिजल्ट भी आना स्टार्ट हो जाएगा। ओके, कुछ दोस्तों का ये कमेंट्स आया था कि 31 मार्च को कोई बोल रहे हैं कि रिजल्ट आ रहा है, कोई बता रहे थे कि 5 अप्रैल तक आ रहा है रिजल्ट। तो जैसे का रिजल्ट अभी नहीं आएगा। ओके, ये 99% चांस है कि जैसे और स्टेनोग्राफर का रिजल्ट अभी नहीं आएगा। जितना भी टीचिंग पोस्ट है जिसका एग्जाम जैसे से पहले हुआ है, जिसमें इंटरव्यू है, उसका रिजल्ट पहले आएगा, उसके बाद आपका जैसे का, एसएसए का, एसओ का, सबका रिजल्ट आएगा। ओके, आप लोग ये मान के रहें कि जैसे का रिजल्ट मई में आ सकता है, इसका चांस ज़्यादा है। आप लोग मई को मान के चलें कि मई में आपका जैसे का स्टेनोग्राफर का रिजल्ट आ सकता है। ओके, तो इसलिए आप लोग टाइपिंग अच्छा से करते रहें, क्योंकि टाइपिंग के लिए थोड़ा सा टाइम चाहिए। डेली आप 1 से 2 घंटा टाइपिंग करते रहें। यदि आपका स्पीड पहले से है, अच्छा खासा स्पीड है, तो आप आधा घंटा भी प्रैक्टिस डेली करते रहेंगे तो आपके लिए एनफ रहेगा। आपसे हम ये कहेंगे कि आप 50 तक स्पीड लाएँ, आप 50 तक एकदम स्पीड लाने का कोशिश करें। बैक स्पेस आप ज़्यादा यूज ना करें, बैक स्पेस का यूज आप ज़्यादा करेंगे तो स्पीड आपका इंक्रीज नहीं हो पाएगा। ओके, बैक स्पेस का यूज आप कम से कम करें, आपका स्पीड धीरे धीरे करके इंक्रीज करेगा। ये 50 का स्पीड इसलिए आपको बता रहे हैं कि आपका अभी घर पे 50 का स्पीड रहेगा, तो जब टाइपिंग होगा, आप स्किल टेस्ट देने के लिए जाएंगे तो आपका 35 से ऊपर स्पीड आसानी से आ जाएगा। ओके, आप ये अभी मत सोचिएगा कि 35 का आपका स्पीड आ रहा है तो अच्छा है, हम आसानी से जाके टाइपिंग क्वालिफाई हो जाएंगे, ऐसा नहीं होता है। आप सिर्फ 35 का स्पीड करके जाएंगे तो हो सकता है कि आप फंस जाएंगे। आपको हम डिमोटिवेट नहीं कर रहे हैं, आपको हम एक सच्चाई बता रहे हैं, एक आपको हम गाइडेंस दे रहे हैं कि आप 50 तक का स्पीड करके जाएं, है ना। 50 तक आपका स्पीड रहेगा इंग्लिश में, 35 आप आसानी से करके आ जाएंगे, कोई रोक टोक का बात नहीं होगा। ओके जहाँ तक सीपीटी का बात है तो आप लोग एमएस ऑफिस पे अच्छा से ध्यान दें। आपके पास कंप्यूटर है तो आप एमएस ऑफिस के एमएस वर्ड, एमएस एक्सेल पे आप लोग अच्छा से प्रैक्टिस करें, उसके सभी ऑप्शंस को अच्छा से देखें। इसके अलावा आपके पास कंप्यूटर का कोई अच्छा सा बुक है तो आप उससे अच्छा से प्रिपरेशन करें। एमएस वर्ड का, एमएस एक्सेल का आप अच्छा अच्छा क्वेश्चन उससे करें तो आपके लिए अच्छा होगा। यदि पॉसिबल हो आपके घर के आसपास कोई कंप्यूटर क्लास हो तो आप लोग एक से दो मंथ जाके क्लास कर लें, उनको बोलें कि मुझे एमएस ऑफिस अच्छा से बता दीजिए। ओके, तो आपके लिए अच्छा रहेगा, है ना। और आगे जो भी हेल्प करने का है आपको हम करेंगे, सीपीटी का क्वेश्चन आपको हम करवाएंगे और एक वीडियो ला रहे हैं, आपको बता देंगे कि किस तरह के क्वेश्चन सीपीटी में आते हैं। 2018 में मेरा हुआ था, सीपीटी दिए थे। जिस तरह के क्वेश्चन मुझे याद है आपको बताने का प्रयास करेंगे कि इस तरह के क्वेश्चन सीपीटी में आते हैं। ओके, तो आपको एक सैंपल टाइप में बता देंगे, जो एक आइडिया आएगा कि हाँ इस तरह से क्वेश्चन आते हैं और इस तरह के क्वेश्चन आ सकते हैं। ओके, तो आगे जो भी होगा आपको ज़्यादा से ज़्यादा हेल्प करने का कोशिश करेंगे। जिस तरह से आपके रिटन एग्जाम में हिंदी में, कंप्यूटर में अच्छा खासा हेल्प हम किए थे, उसी तरह आपको सीपीटी में भी हेल्प हम करेंगे। ओके, तो दोस्तों यही अपडेट थी। धीरे धीरे रिजल्ट आना स्टार्ट हो चुका है और एक एक करके रिजल्ट अब आते जाएगा। ओके, तो आप लोग भी वेट करते रहें, अच्छा से skill test का तैयारी करते रहें और जो आगे आपका एग्जाम है कोई, उसका भी आप लोग प्रिपरेशन करते रहें। ओके, तो दोस्तों आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक कर दें। तो दोस्तों मिलते हैं एक अच्छा खासा नई वीडियो लेके, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।